नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अर्णमनाइक आप देख रहे हैं स्टार्टप ग्यान और फर्स्ट एप्रिल पहले जब हम स्कूल पहुंसते थे तो हमारे दोस्त हमें भी इफकूब बनाते थे आज कल जब हम सुबह उठते हैं सोशल मीडिया में ऐसे चमतकार वाले इनोवी इनोवेशन से वह लगता है कि काश यह सच हो जाते कुछ शायद बहुत जल सच हो जाएंगे और कुछ तो यार ऐसे अनोख्या और वीर्ड इनोवेशन से ना आप भी सुनके सोचोगे कि वह यह ब्रैंड क्या सोच रही थी तो यह सब हम डिसकस करेंगे डीटेल में वीडि शादी.com तो फैंग का मतलब होता है Facebook, Apple, Amazon, Netflix और Google तो बेसिकली जो भी एंप्लोईज यूजली टेक वाले बंदे इन कंपनीज में काम करते हैं उनको फैंग एंप्लोईज बोला जाता है और क्योंकि इतनी बड़ी कंपनीज है अच्छी कासी सालरी मिलती है और इंडिया मे वैसे भी ITIM शादी.com ही काफी अदा फोकस रहता है कि जिनकी शादी हो रही हों की सैलरी कितनी है तो फैंग शादी उपड से देखो कि तो यार काफी सही आईडिया है और चल भी सकता है वैसे मेरे इसाब से सरकारी नौकरी शादी.com और बेतर चलेगा अगर आप इनकी वे सब्सक्राइटिक्स करके हम पर्सनलाइज मैचेश करवाते हैं और फिर खबर आए कि आर फैंग शादी.com को स्कैलर अकैडमी ने खई लिया है यो कि बच्चों को कोडिंग सिकाता है और उनका कहना था कि यार हम सर्फ बच्चों करियर नहीं बल्कि लाइव भी बनाने में मदद करेंगे बट जैसे ही आप वेबसाइट के नीचे जाते हो और डिस्क्लेमर में क्लिक करते हो तो आपको समझ आता है कि यह तो बिलकुल एप्रिल फूल प्रैंक है या फिर अगर आप इनका फॉर्म भरोगे तब भी वो स्कैलर अकैडमी में आपको लेके जाएगा त तो इस आइडिया में भी कोई दिक्कत है नहीं वैसे आपको क्या लगता है क्या सरकारी नौकरी शाधी.com चलेगा इंडिया में कमेंट्स में अपने उपिनेंस जरूर बताना नेक्स प्रैंक है किया जब फ्लिपकार्ट ने अनौन्स किया किया वो बिटकोईन अज़ा इसे एकसेट नहीं करेंगा इंट्रेस्टिंग पोस्ता अच्छी का से रीच मिल गई सब खुश हुए क्यार चाहे प्रैंक की सही अट लीस्ट बिटकोईन को कोई तो इंडिया में एकसेट करने का सोच रहा है अगला जो प्रैंक थोड़ा यार दुख हुआ देखें क्यों और उनको भी लगा हूँ कि एलेक्रिक इसलिए वह नाम चेंज कर रहें बट फिर भी डाउट हो रहा था क्यार फोक्सवागन ने वैसे जादा तो इलेक्रिक गाडियां बना ही नहीं है बट आगे जाके जो डाउट था वह सच हुआ और फोक्सवागन ने बोला कि गाडियों के अच्छे आप्शिंस मिलें अगला प्रैंक तो यार सही में क्रेजी प्रैंक है क्योंकि ओला ने बोला कि यार वो एर प्रो लांच कर रहें मैंने सोचा यार अभी तो बोल रहते हैं तो यह कहां से नहीं चीज बना दी कि जो रास्ते बें भी चलेगी और हवा में भी उडेगी तो इसका अगर आप वीडियो देखेंगे ना भावेश अगरवाल तो ऐसे बात कर रहें जैसे हैं इनका वेबसाइट खोलेंगे और देखेंगे इसका रेंज अलिमिटेड है चार्जिंग करने की कोई जरुवत नहीं है 350 किलोमीटर पर आर की स्पीड पे च बोला है कि भाई यह जो और प्रेंग वही तो हम बनाने की कोशिश कर रहें तो अगर ऐसे इलेक्ट्रिक एर ट्रांसपोर्ट वेहिकल आ जाएं तो सही में या ट्रांसपोर्ट इंडिस्ट्री तो एर रेवलूशनाइज हो जाएगी अर्बन कंपनी ने भी मस प्रेंग खे प्रोफेशनल बंदें बेजेंगे जिनका मिशन तभी होगा जब आप उठोगे तो काफी लोगों को यह काम आ सकती है और एक्च्वल में ट्विटर पे इसका एक छोड़ा सा वीडियो भी शेयर किया है इक सीगों ने भी मस प्रैंक खेला जब उन्होंने अपना स्मार्ट सीट लॉंच किया 1st April को तो जैसे कि आपको पता है कि आर एर क्लीन में जब हम जाते हैं काफी बार टर्बिलेंस होती है और उनको कहना है कि काफी फ्लायर इससे डर जाते हैं तो इन्होंने एक ऐसा फोम सीट बनाया है जिससे कि आपको यह टर्बिलेंस महसूस नहीं होगा और इसको आप अराम से चार्ज कर सकते हो जो कि 20 गंटा तक चलेगा और हाँ यार वही नासा वाल टेक्नोलजी यूज़ करिए और आपको क्या लगता है कि क्या ही एक यूसफुल प्रड़क्ट होगा कमेंट्स में ज़रूर बताना अगला जो प्रैंक है ना उसको देया ल एक्चुली में हजारों लोगों ने उनको फोन करके पूछा कि भाई जो भांग फ्लेवर्ड मिलक्षेक है कब आ रहा है और कितने का आ रहा है कब हम और कर सकते हैं फिर केवेंटर्स वालों को भी बोलना पड़ा कि भाई या फर्स्ट एप्रल आ रहा है थोड़ा हम भी उनकी वाइफ जिल बिजन ने भी जब फ्लाइट से आ रही थी उन्होंने प्रैंक किया जब फ्लाइट अटेंडंट बन गई बीच में इसके लावा कई सारे मोबाइल ब्रैंड जैसे की पोको उन्होंने बोला किया हम अपना एनरजी ड्रिंक पोको लोको लांच कर रहे है वन प्लस ने बोला किया हम 360 डिगरी स्क्रीन लांच कर रहे हैं जिसका नाम है वन प्लस उमनी इसके लावा एसर ने तो बोला किया हम एक स्मार्ट स्पीकर लांच किया है जो की आपका जो पैट कुट्टा जो भी बहुक रहा है उसको ट्रांसलेट करेगा वसे इस चीज के तो डिमांड काफी सारे पैटलवस को होगी इसके लावा एसूस ने जैन सर्कल लांच किया जिससे कि आप एक्सरसाइज भी कर सकते हो और खाना भी पका सकते हो काफी इंटरस्टिंग यह वाला तो और पब जी ने भी मस्ट प्रैंक खेला जब उन्होंने बोला किया वो अ लांच किया जो कि जादा कुछ समझ नहीं आया और अधर इसूस आरो जी ने अपना साइबर शू लांच किया जो कि सही में जो स्नीकर होते ना वो तो बहुत खुशी हो जाते हैं तो यह भी कुछ और प्रैंक से इन में से आपका सबसे फेवरिट प्रैंक कौन सा है और ऐस मिस्त न करें इंस्टाग्राम का लिंक ट्रिटर का लिंक सब डिस्क्रिप्शन में जल्दी सा के वहां भी फॉलो कर लो और क्या आप चाहते हैं कि एक वीडियो बनाओ जिसमें मैं आपको बताओं कि पिछले साल सबसे आधा लॉसस कौन से इंडियन स्टाट अप्स के